असलाम अलेकुम मेरे यूटूब की प्यारी से फैमली कैसे हैं आप सब उम्मीद है खैरे से होंगे मैं भी ठीक हो अलामदुलिल्ला तो चलिए आज हम जा रहे हैं सिंपल सी आसान सी जट पर बनने वाली खीर तो यह मैंने लिये हैं चावल और यह बासमती राइस है और वो प्रूड्स लाइची पाउडर और इधर यह है मिल्क पाउडर और इसको इसे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है तो इधर मेरे चावल भीग रहे हैं तो यह मैंने एक बटन में मिल्क को बाइल करने के लिए रख दिया है और यह अच्छे से बाइल हो चुका है और इसकी कि कि पेसर है तो आप भी ढल सकते हैं और नहीं है तो कोई बात नहीं तो इसको बस अच्छे से चलाते रहें तो इसका सारा प्रोसेस चलने का है तो अब हमारे चावल अच्छे से भीग चुके हैं और यहican देखे मै speaking तो या दिखा रही हूं चावल से भीग चुके हैं अब अच्छे से बूल लेना है वैं कि मुखा अच्छ़ं कर देंगे श्रकर हैं एसे जलाते हुआ है कि अच्छ sapi और श्रकर चला लें की मिक्स कमारे चोटे आब पूंके अगर कुछ गलती हो जाती है तो प्लीस मुझे बताए तो ताकि मैं आने वाली वीडियो में मैं सुधाला सुकू और अच्छे कमेंट्स भी दीजिए मुझे बताएं भी मैं आकर क्या करूं तो चलिए जी मेरे अच्छे सी खीर पक चुकी है अल्मोस्ट अब इसमेर के लिए अच्छे से बाद हम इसमेर के लेसे लाउची पादर शामिल कर लेते हैं और इसे भी चला लेते म Holz took a अशे से लाएं अच्छे से अभी जेटाओ सकते हैं अब करिया हैं और यह उखने और एक भीन जोने को अब आप यह कोमेने डाल दिया थींग है नीय Bake Ourhisजे स्फिर्वाइब और यह मेल बाह het इसुमत कुक्छश कोई फ्ले में इसका अफ उंडी होने के बाद अपदाई श्रवा रहा सकते है और इसके ओपर थवसे डाइफोट से आप सजा सकते हैं इसे आप जरूर ट्राइक करें और इसका फीडबैक मुझे इंस्टाग्राम में जरूर सहर करें कैसे लगी आपको वीडियो, I hope कि अच्छे लगी होगी, प्लीज कमेंट में मुझे जरूर बताएं, सब्सक्राइब जरूर करें